नमस्कार, आप देख रहे हैं NV INDIA आपकी बात और मैं हूं शिवम त्रिपाठी आपके साथ। हम इस समय कन्नौज लोकसभा में हैं। ये वीवीआईपी लोकसभा है, जिस लोकसभा से मुलायम सिंह यादव, अखिलेश यादव और अखिलेश यादव की पत्नी डिम्पल यादव सांसद रही हैं। यहाँ से एक बार नहीं, लगभग में नौ बार समाजवादी पार्टी का ये गढ़ रहा है और यहाँ से जीते हैं। लेकिन दो बार ऐसी रही जब भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ से विजय प्राप्त की है। उसमें से सुब्रत पाठक जो हैं वो यहाँ से ताल ठोक रहे हैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, लेकिन समाजवादी पार्टी की तरफ से कौन आता है ये देखने वाली बात होगी। हालांकि अखिलेश यादव ने ये साफ कर दिया है कि वो चुनाव लड़ेंगे। अब कहाँ से लड़ेंगे, चूँकि आजमगढ़ की जो सीट है उस पर उनके भाई हैं, वो चुनाव लड़ रहे हैं। अब जो प्रोफाइल की जो सीट है, हाई प्रोफाइल की, वो कन्नौज की सीट बचती है। तो देखना होगा अखिलेश यादव अगर चुनाव लड़ते हैं तो क्या सुब्रत पाठक के सामने वो चुनाव लड़ने आएंगे, क्योंकि सुब्रत पाठक जो है वो बार बार कह रहे हैं कि अखिलेश यादव आएँ और चुनाव लड़ें आकर सामने। मेरे साथ में चाचा हैं, उनसे बात करेंगे कि क्या है इस बार माहौल। चाचा क्या नाम है?
हम का बोलें आपसे, क्या बोलें, माहौल बढ़िया है माहौल का।
किसकी तरफ माहौल है?
आप किसकी तरफ बता रहे हैं?
हम किसी तरफ नहीं बता रहे, हम तो उसी तरफ। आप बता दीजिए, आप बताइए किसकी तरफ माहौल है, कौन जीतेगा, क्या लगता है आपको?
अब जीत जी, यहाँ तो हम लोग सपा के आदमी हैं।
अच्छा, सपा के आदमी हैं, तो बताइए ना, खुल के बताइए क्या आप हमसे पूछ रहे हैं।
तो खुल के बता रहे हैं सपा के। हमें तुम बताओ तो कुछ हमहू बतावें। आप पूरे क्षेत्र घूम के आए। हम
नहीं, बहुत ज़्यादा अभी नहीं घूमे हैं, आपके ही पास आए इस गांव में सबसे पहले।
नहीं ऐसा ऐसा नहीं है।
हम्म।
वैसे क्या बात है, आप आप लोग बताओ, मीडिया करके लाए हो तो लोग कहाँ क्या मामला है।
नहीं, हम तो करके ला रहे हैं, आप हमारे चैनल पर देखना अलग बात है। बताइए क्या कोई समस्या आ रही है या सही चल रहा है? पिछले पाँच साल में भाजपा ने कुछ विकास किया नहीं किया, या इससे पहले सांसद अखिलेश यादव रहे, डिम्पल यादव रही, उन्होंने सही काम किया है?
देखो यहाँ तो डिम्पल यादव मतलब अखिलेश यादव ने बहुत काम किया है।
अच्छा।
हम्म, जो कि कोई रास्ता सड़क गांव नहीं रखा जो बिना जोड़े।
हम्म।
और इन जब से पाँच वर्ष आए कोई काम ही नहीं दिखाई पड़ रहा, आए नहीं।
सरकार दावा तो कर रही है, कह रही कि हम राशन दे रहे हैं, स्वास्थ्य की सुविधाएं दे रहे हैं, सारी चीज़ें दे रहे हैं, मतलब पहुंच नहीं पा रही यहाँ तक।
हम क्या करें, मतलब ये तो हमारी क्या जिम्मेदारी है। राशन नहीं मिल पा रहा हमको, राशन नहीं मिल पा रहा।
राशन राशन मिल पा रहा कि नहीं मिल पा रहा? आपको राशन नहीं मिल पा रहा? घर तो आप ही का है ना?
हम्म, घर तो हमारा ही है।
पक्का घर है, गाड़ी खड़ी है, कैसे मिलेगा राशन?
अब जब आपने पूछा राशन मिल रहा नहीं मिल रहा, आप, आपके पूछने तो आपने कहा तो हमने राशन तो नहीं मिल रहा।
अभी आप बता रहे हैं कि हमें राशन नहीं मिल पा रहा। अच्छा, नहीं राशन आपको कैसे मिलेगा, पक्का घर है, गाड़ी है।
हम्म। तो आप कह रहे हो नहीं मिल रहा तो नहीं सही।
तो हम रिवरी गांव में हैं, मेरे साथ में चाचा जी जुड़ चुके हैं। चाचा क्या नाम है आपका?
पुत्तन सिंह रिवरी।
अच्छा ये बताइए, 2024 का जो चुनाव है किसके पक्ष में जाने वाला है?
हाँ।
पहले तो आप बता दीजिए कि प्रधानमंत्री के तौर पर किसे पसंद करते हैं?
अब पूछे एक बताए लल्ला कानून के हिसाब से उनकी सत्ता प्रभुता देख के तो चाहत कि मोदी हुए क्योंकि भाई इतना आदमियों के अंदर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वैसे तो हम लोग ये चाहत कि सरकार बदले प्रधानमंत्री अब की बदले जिससे देश में सुधार होए विकास होए।
कौन दूसरा प्रधानमंत्री कौन पसंद है?
हम्म, अब जौन उस काबिल है वही बनिए। अब ये तो हम नहीं कहते कहते
अच्छा अपने अपने अगर लोकसभा की बात करें कन्नौज लोकसभा भी वीआईपी सीट रही है।
हाँ हाँ हाँ।
क्योंकि यहाँ से राम मनोहर लोहिया अखिलेश यादव स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव डिम्पल यादव ये सब यहाँ से सांसद रह चुके हैं।
हाँ पचास साल सब सब हाँ हाँ
अब फ़िलहाल में भाजपा से सुब्रत पाठक हैं।
हाँ।
क्या लगता है कि इस बार सुब्रत पाठक चुनाव जी फिर से जीत पाएँगे या फिर सपा अपनी जो पुरानी ज़मीन है उसको फिर से बंजर ज़मीन को फिर से वहाँ पर फ़सल उगा पाएगी?
वैसे लल्ला यहाँ मौखिक बात बताएँ पब्लिक की यहाँ के अखिलेश एक बहुमत है।
हम्म।
हाँ अखिलेश चाहे वो जीते चाहे हारे।
अच्छा अखिलेश यादव ने भी आधिकारिक घोषणा नहीं की है कन्नौज से।
हाँ
अगर अखिलेश यादव नहीं लड़ते कोई दूसरा प्रत्याशी आता तो फिर?
हाँ तो तो उसे प्रत्याशी वोट दिया जाएगा यहाँ।
अच्छा यानी समाजवादी पार्टी से कोई भी होगा उसे वोट दिया जाए।
उसे वोट भी ले। और नहीं हमें कहा ये पूरे क्षेत्र की हम बात बता रहे हैं।
अच्छा उस बार बसपा का जो वोट था वो भी नहीं बसपा का अलायंस हुआ था लेकिन क्या कारण रहा कि बसपा से अलायंस करने के बाद में भी समाजवादी पार्टी नहीं जीत पाई?
हाँ भाजपा में गया था। हम्म। वो उसमें ये जो बसपा के वोट था तो यहाँ उन लोगों ने पहले काम दिए नहीं है सपा में फिर उन्होंने भाजपा का समर्थन कर दिया। इसलिए वोट नहीं सपा निकल पाई नहीं सपा निकलती उस बार भी।
ये ये खाई क्यों नहीं है? ये बसपा की और सपा की ये मतलब ऊपर तो वहाँ तो गठबंधन हो गया नीचे खाई क्यों नहीं मिट पाई वो?
ये तो गठबंधन कांग्रेस से हुआ तो गठबंधन अब आपकी बार कांग्रेस का तो प्रभुता यहाँ खत्म हो चुकी जब तक इंदिरा गांधी समाप्त हुई गई।
नहीं उन्नीस उन्नीस में बसपा और सपा का हुआ था उसका विधानसभा का जब चुनाव आया तो वो तब हुआ था कांग्रेस के साथ में लेकिन अब की बार फिर से कांग्रेस के साथ में गठबंधन है।
कांग्रेस कांग्रेस के तब बाहुल है तो आपकी कुछ उसको असर है पब्लिक के बीच में असर है तो अब किसी लिए उन्हें साथ जोड़ी दो।
है। हम्म।
एक में सत्रह सीटें दी उन्हें कि तुम सत्रह सीटें लड़के दिखाओ अपनो असर।
तो चाचा हैं मेरे साथ में बता रहे हैं कि समाजवादी पार्टी से कोई भी आएगा उसको वोट दिया। हालाँकि अटकलें हैं कि अखिलेश यादव भी यहाँ से चुनाव लड़ सकते हैं। चाचा क्या नाम है आपका?
महावीर।
महावीर।
कई बार आपने वोट किया होगा इस बार क्या लगता है कौन आएगा और किसको वोट करने वाले हैं?
भैया बताऊँ मैं
हाँ हाँ बता दो।
वजह तो वही जैसी सत्तावाद।
हम्म।
प्रधानी है
हम्म
और सत्ता है प्रधानी को तब वही वजह है।
हम्म।
मोदी सत्ता है।
हम्म।
अरे सत्ता है तो बनी लेकिन।
मोदी की मोदी की वो वो बात अलग जब वोट पड़ेगा तो क्या सत्ता की वजह से आप वोट कर देंगे कमल में या फिर कुछ चेंजमेंट करेंगे इस बार?
अब चेंज वेंज करिए कुछ।
हम्म तो किसमें लगेगी ये मोहर?
हम्म।
मोहर मतलब बटन किसमें दबेगी?
इधर इधर तो सफ़ाई चाहिए ये इलाका जीते चाहे कोई जाइए सफ़ाई।
हाँ। अच्छा, ये समाजवादी पार्टी का गढ़ है कन्नौज लोकसभा भी और ये गांव भी।
हाँ।
तो यहाँ के जो लोग हैं, यादव बाहुल्य गांव है और जो वोट है वो समाजवादी पार्टी यानी साइकिल में ही जाने वाला है।
हाँ।
तो ऐसा ही तमाम खबरों के लिए बने रही है।